जय हिंद दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बहुत बेहतरीन तरीके से आपको मैंने पोषण के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देने का कार्य किया, जो कि आपके जीवन के लिए तथा आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण होने का कार्य कर रहा था। कहीं ना कहीं हम बहुत बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ने का कार्य कर रहे हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से आगे भी बढ़ रहे हैं। सीधा चलेंगे आज हम टॉपिक पर। आखिर टॉपिक कहता क्या है उसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी आज मैं दूंगा आपको, जिससे कि आपके जीवन में कष्ट उत्पन्न ना हो। याद रखिएगा, जो भी विद्यार्थी हमारे पास से रेगुलरिटी मेंटेन करते हैं, गारंटी तो यहीं से मिलती है आपको कि 2023 में आपकी जॉब आपके हाथों में होने का कार्य करेगी। विशेष सूचना तो आप लोगों के लिए यह भी है कि यदि आप वीडियो को पूरी तरीके से देखते हैं और उनके नोट्स बनाने का कार्य तथा डेली रिवीजन तथा वीकली रिवीजन करने का कार्य करते हैं, तो कहीं ना कहीं आप उन विद्यार्थियों से आगे होने का कार्य करते हैं जो वाकई में इस दौड़ में दौड़ने का कार्य कर रहे हैं। देखो, आपको एक बात बता दूं मैं कि जो विद्यार्थी इस दौड़ में दौड़ रहे हैं वाकई में उनकी काबिलियत तारीफ है, क्योंकि गिर कर संभलना तो कंपटीशन वाले विद्यार्थी ही बहुत बेहतरीन तरीके का एक उदाहरण देखने को मिलता है। सीधा टॉपिक पर चलेंगे। कल मैंने आपको विशेष प्रकार के लिए बताया था, विशेष प्रकार का चैप्टर बताया था जिसको हम बोल रहे थे पोषण। आखिर पोषण होता क्या है, इसी इसी को कल मैंने आपको समझाने का कार्य किया था। आपको बताए देंगे आज हम कि सेकेराइड वगैरह पढ़ने थे कि कार्बोहाइड्रेट के जो तीन भाग होते हैं वह कौन-कौन से होते हैं। तो पहला जो भाग है उसको बोलते हैं मोनोसैकराइड। भैया जी जो पहला भाग है उसको मोनोसैकराइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं कि ना सर जी, मोनोसैकराइड हम उसको बोलने का कार्य करते हैं। यह सबसे सरल शर्करा, यह कार्बोहाइड्रेट होता है। यह क्या होता है कहना कहना सर जी, यह सबसे सरल शर्करा, यह कार्बोहाइड्रेट है। क्या है मोनोसैकराइड? क्या है मोनोसैकराइड? एक कार्बोहाइड्रेट है। मोनोसैकराइड क्या है कि ना, मोनोसैकराइड जो है वह एक कार्बो कार्बोहाइड्रेट है। क्या है कहना सर जी, कार्बोहाइड्रेट है। इसमें कार्बोहाइड्रेट क्या कहना सर जी, इसमें कार्बोहाइड्रेट के मात्र एक अणु होते हैं। इसमें कार्बोहाइड्रेट के मात्र एक अणु होते हैं, जैसा का जैसे कि ग्लूकोज, ग्लूकोज फैक्टोज, इसके बाद बोलेंगे गिले गिलेटोज तथा राइबोज। महत्वपूर्ण परंतु यह ऊर्जा प्राप्ति के लिए ग्लूकोज दिया जाता है, परंतु ऊर्जा प्राप्ति के लिए ग्लूकोज दिया जाता है और ग्लूकोज बेहतरीन तरीके से प्रमुख प्रकार होते हैं, जो कि मैं आपको वीडियो के आगे बताऊंगा कि ग्लूकोज कौन सा ग्लूकोज किस व्यक्ति को चढ़ाना पड़ता है। एन एस होता है, एन ए होता है, बहुत प्रकार के ग्लूकोज होते हैं, सभी व्यक्तियों को एक जैसा ग्लूकोज हम नहीं चढ़ा सकते हैं। इसका प्रमुख कारण केवल एकमात्र यह होता है, किसी को क्या होती है, शुगर नामक बीमारी भी होती है, तो उसमें यह ग्लूकोज का प्रयोग हम नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो ग्लूकोज होता है वो इंस्टेंट एनर्जी हमें देने का कार्य करता है। क्या करता है? कहना सर जी इंस्टेंट एनर्जी हमें देने का कार्य करता है जो ग्लूकोज होता है, है ना। बहुत महत्वपूर्ण तरीके से यह कार्य करता है। मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि जो ग्लूकोज होता है, देखो पहले बात करें हम ग्लूकोज होता क्या है, कि हम वाटर के फॉर्म में, या आपने सुना होगा ग्लूकॉन डी, है ना, इस प्रकार के ग्लूकोज के पाउडर भी बहुत सारे हमें देखने को मिलते हैं, मार्केट में अवेलेबल हैं, उन्हीं को हम देखते हैं, उससे हमें क्या मिलती है, इंस्टेंट एनर्जी, यानी ग्लूकोज हमें प्राप्त होती है। मोनोसैकराइड क्या है? कि ना सर जी मोनोसैकराइड एक कार्बोहाइड्रेट है। क्या है? मोनोसैकराइड एक कार्बोहाइड्रेट है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, इसमें कार्बोहाइड्रेट परं कार्बोहाइड्रेट की जो मात्रा है, समझिए कार्बोहाइड्रेट की मात्र एक अणु होता है। कार्बोहाइड्रेट का क्या होता है? कहना सर जी कार्बोहाइड्रेट का एक मात्र अणु होता है, जिसमें ग्लूकोज हो गया, फैक्ट ग्लूकोज हो गया, फैक्टोज हो गया, गैलेक्टोज हो गया तथा राइबोज हो गया, ठीक है ना। परंतु यह ऊर्जा प्राप्ति के लिए ग्लूकोज ही दिया जाता है। महत्वपूर्ण लाइन यहां से बनती है। इसके बाद बात करेंगे हम, सबसे सबसे मीठा शर्करा होता है वह फैक्टोज होता है। बहुत महत्वपूर्ण है, आरआरबी, आरआरबी में आया हुआ क्वेश्चन है ये भैया जी। क्या है? आरआरबी में आया हुआ क्वेश्चन है और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने का कार्य करता है। बहुत बेहतरीन तरीके से एग्जामिनर ने यह क्वेश्चन किया था कि बताइए शर्करा में सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है? कि ना सर जी शर्करा में जो सबसे मीठी शर्करा होती है उसको हम फैक्टोज कहते हैं। क्या कहते हैं? कहना सर जी उसको हम फैक्टोज कहने का कार्य करते हैं, जो कि फलों में पाया जाता है। फैक्टोज कहाँ पर पाया जाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ से बनता है। कहना सर जी फलों में फैक्टोज, फलों में फैक्टोज पाया जाता है। शर्करा कहाँ पर पाया जाता है? कहना सर जी फलों में मुख्य रूप से पाया जाता है। और यह क्वेश्चन भी आ सकता है घुमाकर कि बताइए फलों में मीठे पाने के लिए मीठा जो पदार्थ होता है वह कौन सा होता है? कहना सर जी वह कौन होता है? कहना सर जी फैक्टोज होता है, है ना। चीजें लगभग लगभग आपको सभी प्रकार की बिल्कुल सभी तरीके से क्लियर होने का कार्य कर रही होंगी। तो आप सबको यह बात बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गई होगी कि जो सबसे मीठा शर्करा यानी फैक्टोज होता है यह फलों में पाया जाता है। जो सबसे मीठा शर्करा होता है भैया जी यह फलों में पाने का कार्य करता है। क्या? कहना सर जी फलों में पाने का कार्य करता है, ठीक है ना। फलों में कौन सी शर्करा पाई जाती है? कहना सर जी फलों में फैक्टोज शर्करा पाई जाती है, ठीक है। यह आरआरबी में आया हुआ है क्वेश्चन है। आरआरबी 2018 और 2019 में यह क्वेश्चन आपको देखने को मिला प्रमुख तरीके से। इसके बाद बात करेंगे राइबोज। राइबोज नामक जो शर्करा होती है वह डीएनए तथा आरएनए में पाई जाती है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन, इसको भी लिख लेंगे एसएससी में।
एसएससी के साथ एमटीएस में भी यह देखने को मिला और ये आप लिख सकते हैं 2019 में भी देखने को मिला 2020 में और लगभग 2021 के एग्जाम में जो हाल ही फिलहाल के एग्जाम में हुए उन एग्जामों में आपको देखने को मिला कि उसने पूछा था कि बताइए जो राइबोज, जो भैया जी जो राइबोज होते हैं, राइबोज नामक जो शर्करा होती है वह डीएनए में कहाँ पर कहाँ पर पाई जाती है? कहना सर जी डीएनए तथा आरएनए में पाई जाती है राइबोज नामक शर्करा। मैं अपनी पिछली वीडियो में आपको बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ा चुका हूँ कि जो डीएनए तथा आरएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है। आप लोगों ने बहुत बेहतरीन तरीके से मुझे आंसर देने का कार्य किया कि सर जी राइबोज नामक जो शर्करा है वह कहाँ पर डीएनए तथा आरएनए में पाई जाती है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, ठीक है। मोनोसैकराइड में आशा करता हूं आप लोगों को बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। अब बात करेंगे हम डाइसैकराइड। डाइसैकराइड क्या होता है समझिएगा थोड़ा सा। यह शर्करा दो कार्बोहाइड्रेट अणु से मिलकर बना होता है। क्या होता है? यह जो शर्करा होता है दो कार्बोहाइड्रेट अणु के साथ मिलकर बना होता है, यह मोनोसैकराइड होता है, मोनोसैकराइड होता है। इसकी तुलना में यह यह मोनोसैकराइड की तुलना में, सॉरी, यह मोनोसैकराइड की तुलना में जटिल होता है। भैया जी यह एक अणु का होता है और ये जब दो अणु का होता है तो बिल्कुल बेहतरीन सी बात तो यही बनती है कि मोनोसैकराइड से कहीं ना कहीं यह जटिल होगा। क्या होगा? मोनोसैकराइड से कहीं ना कहीं यह जटिल होने का कार्य करता है। यह शर्करा दो कार्बोहाइड्रेट अणु में मिलकर बनता है। किसने? कहना सर जी दो कार्बोहाइड्रेट अणु से मिलकर बनता है और वह केवल एक अणु से मिलकर बनता है वो मोनोसैकराइड कहलाता है, और जो दो कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बनता है वो डाइसैकराइड कहलाता है। और कहीं ना कहीं जो मोनोसैकराइड होता है ना, मोनोसैकराइड की तुलना में यह अधिक जटिल होता है, ठीक है ना। इसका बात करेंगे, इसका एग्जाम्पल बहुत महत्वपूर्ण है जो कि एग्जाम में अभी लगभग में पूछे जा चुके हैं। सुक्रोज, सुक्रोज जो होता है वह ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज। इसके बाद लैक्टोज जो होता है क्या करता है, जो ग्लूकोज होता है ना, ग्लूकोज ग्लाइको क्या क्या होता है, ग्लाइकोज को ग्लू ग्लैक्टोज में, ठीक है ना। इसके बाद बात करेंगे माल्टोज की, glucose plus glucose, glucose plus glucose, glucose plus glucose, cellulose तथा ग्लू ग्लेट्रोज, ठीक है ना। आपको बहुत बेहतरीन तरीके से इस चीज को याद करना पड़ेगा कि जो सुक्रोज होता है वह ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में टूटता है, जबकि लैक्टोज होता है ग्लूकोज तथा ग्ले-, गैलेक्टोज में टूटता है, जबकि माल्टोज होता है वह ग्लूकोज तथा ग्लूकोज में टूटता है, ठीक है ना। क्या कहना सर जी, ग्लूकोज तथा ग्लू, ठीक है, टूटने का कार्य करता है। इसके अलावा मैं बता दूं यहाँ पर नोट बेहतरीन तरीके से यहाँ पर नोट लिखा हुआ है, इसको और समझते हैं।
छोटी आंत से निकल कर निकलने वाला, छोटी आंत से निकलने वाला जो एंजाइम होता है वह सुक्रोज या सुक्रोज बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? सुक्रोज में तोड़ता है। क्या बोलता है? क्या होता है? जल्दी से बताइए एक बार। छोटी आंत से निकलने वाला एंजाइम होता है जो सिक, सिक्रेज होता है, सिक्रेज, ठीक है ना, सिक्रेज, सिक्रेज को सुक्रोज में तोड़ने का काम करता है। सिक्रेज को किसमें तोड़ने का काम करता है? कहना सर जी सुक्रोज में तोड़ने का कार्य करता है। लैक्टोज, लैक्टोज को तोड़ने का काम करता है। लैक्टोज को लैक्टोज में तोड़ने का काम तथा माल्टोज को माल्टोज में तोड़ने का काम तथा काम करता है। सामान्य प्रयोग में आने वाला जो टेबल चीनी होती है, सामान्य सामान्य प्रयोग में आने वाली जो टेबल चीनी होती है वह किसकी होती है? कहना सर जी सुक्रोज का बना होता है। किसका? कहना सर जी सुक्रोज का बना होता है। और सुक्रोज गन्ना तथा चुकंदर में पाया जाता है। प्रमुख उदाहरण सुक्रोज के जो होते हैं, एग्जामिनर बहुत बेहतरीन तरीके से पूछता है कि गन्ना तथा चुकंदर में विशेष प्रकार से सुक्रोज तथा चुकंदर, गन्ना तथा चुकंदर में विशेष प्रकार से सुक्रोज पाया जाता है। बहुत बेहतरीन से उदाहरण देखने को मिलते हैं आपको। मैं आपको यहीं पर एक बात बताना चाहता हूँ, नोट में एक बहुत बेहतरीन सी बात लिखी है। छोटी आंत से निकलने वाले जो एंजाइम होते हैं ना, सिक्रेज को सुक्रोज में, माल्टोज को माल्टोज में, लैक्टोज को लैक्टोज में तोड़ने का कार्य करते हैं, तभी ये पचते हैं भैया जी, तभी पचते हैं। आपको बता दें जो टेबल चीनी होती है, टेबल चीनी जो होती है उसमें क्या पाया जाता है, यहाँ से बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन बनता है भैया जी, बहुत बेहतरीन सा। टेबल चीनी में क्या पाया जाता है? कि ना सर जी टेबल जो चीनी होती है उसमें सुक्रोज पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कि ना सर जी उसमें सुक्रोज पाया जाता है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूं कि सुक्रोज जो होता है इसके प्रमुख उदाहरण गन्ना तथा चुकंदर होता है, ठीक है ना, गन्ना तथा चुकंदर होता है। दूध में लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। दूध में कैसी शर्करा पाई जाती है? कहना सर जी दूध में लैक्टोज शर्करा पाई जाती है, जबकि इसमें कैसीन नामक प्रोटीन पाया जाता है। दूध में कैसा प्रोटीन पाया जाता है? कहना सर जी दूध में कैसीन नामक प्रोटीन पाया जाता है। यहीं पर मैं पूछूं आपसे कि बताइए कैसीन नामक प्रोटीन कहाँ पर पाया जाता है? कहना सर जी कैसीन नामक जो प्रोटीन होता है कहीं ना कहीं हमारे दूध में पाया जाता है। और दूध में कौन सी शर्करा पाई जाती है? कहना सर जी दूध में लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। क्या? कहना सर जी दूध में लैक्टोज शर्करा पाई जाती है। कहना सर जी ये क्वेश्चन आपने मुझे बहुत पहले बताया था कि कॉफी में कौन सा नशीला पदार्थ होता है। कॉफी में कैफीन होता है। कॉफी का यूज पता किस लिए होता है भैया जी? कॉफी का प्रयोग होता है, आपको बता दें, जागने के लिए।
कॉफ़ी का प्रयोग होता है जागने के लिए और चाय का प्रयोग होता है थकान को मिटाने के लिए। और कॉफ़ी में जो नशीला पदार्थ होता है उसको कैफीन बोलते हैं और जो चाय में जो नशीला पदार्थ होता है उसको हम थीन बोलते हैं। दोनों चीजें महत्वपूर्ण हैं। चाय आपकी थकान को मिटाने का कार्य करती है, जबकि कॉफी आपकी नींद को भगाने का कार्य करती है। दोनों चीजों में अंतर होता है। और हमारे यहाँ के बुंदेलखंड के जो विद्यार्थी हैं ना, वो तो थोड़े से गजब ही हैं। पहला क्या करेंगे, चाय में कॉफी मिला लेंगे, जिससे थकान भी दूर और नींद भी दूर। इस प्रकार के विद्यार्थी हमारे बुंदेलखंड में पाए जाते हैं। कल मैंने आपको महाभारत तथा रामायण के बारे में विशेष जानकारी दी थी। आध्यात्मिक ज्ञान वहीं से आपको देखने को मिलता है। इसको एक बार रिवीजन कर लेते हैं, फिर आगे की हम वार्ता करने का कार्य करेंगे। तो समझें, अगर मैंने आपको बताया था कार्बोहाइड्रेट के बारे में, तो पहला होता है मोनोसैकराइड। मोनोसैकराइड क्या होता है, यह सब भैया जी कल आपको डाइसैकराइड तथा पैरासाइ एक सैकराइड और बचा है, इसमें होता है पॉलीसैकेराइड। पॉलीसैकेराइड कल बताऊंगा मैं बहुत बेहतरीन तरीके से, चिंता मत करिएगा, छोड़ूंगा कुछ नहीं, ठीक है ना। हाँ, तो बात करेंगे मोनोसैकराइड की। यह सबसे सरल शर्करा तथा कार्बोहाइड्रेट होता है। इस कार्बोहाइड्रेट होता है, इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा का सिर्फ एक ही अणु पाया जाता है। क्या एक ही अणु का बना होता है। इसमें ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज तथा राई राइबोसोम राइबोसोम तुरंत ऊर्जा की प्राप्ति के लिए ग्लूकोज दिया जाता है। तुरंत ही यानी इंस्टेंट एनर्जी में बार बार बता चुका हूं, कितनी बार मैंने बताया है कि तुरंत ऊर्जा प्राप्ति के लिए हमें क्या दिया जाता है, कि न सर जी ग्लूकोज दिया जाता है। इसको हम इंस्टेंट एनर्जी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, हम इंस्टेंट एनर्जी भी बोलने का कार्य करते हैं, है ना। चीजें कहीं ना कहीं बहुत महत्वपूर्ण होने का कार्य कर रही हैं। इसके अलावा मैं आपको एक बात और बता दूं कि अगर हम बात करें सबसे जो मीठी शर्करा होती है वह फ्रक्टोज होती है, और सबसे मीठी शर्करा फ्रक्टोज तो होती है, और यह पाई कहाँ पर जाती है, कहना सर जी यह फलों में पाई जाती है। कहाँ पर, कहना सर यह फलों में पाई जाने का कार्य करती है। इसके अलावा मैं आपको एक बात और बता दूं कि जो राइबोज नामक शर्करा है वह डीएनए में पाया जाता है। डीएनए तथा आरएनए का जब मैंने आपको चैप्टर पढ़ाया था, बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने आपको बताया था कि डीएनए तथा आरएनए में पाए जाने वाली जो शर्करा होती है उसको हम राइबोज शर्करा बोलते हैं। बहुत बढ़िया तरीके से आप जा सकते हैं पिछली वीडियो में, जाइए प्ले लिस्ट में और सर्च करिएगा Baahubali batch future futureacademyxyz में जैसे ही आप जाएंगे प्ले लिस्ट पर जाने के बाद क्लिक करेंगे, उसमें देखिएगा आप बाहुबली बैच में बहुत बेहतरीन तरीके से भैया जी साठ वीडियो का संग्रह देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं चीज़ें डिटेल में चल रही होंगी, इसी कारण वीडियो की जो संख्या है कहीं ना कहीं बढ़ती हुई दिख रही है। बहुत बेहतरीन सा कंटेंट आपको देखने को मिलता है। बशर्ते दुख और तकलीफ इस बात की है कि विद्यार्थी को फ्री का जो चीज़ है ना, फ्री की चीज़ पचती नहीं है। क्या फ्री की चीज़ पचती नहीं है? अगर आप सरकारी हॉस्पिटल में जाएंगे ना, तो वहां की दवाई से आराम नहीं मिलेगा। जब पाँच सौ रुपये जेब से खर्च करेंगे तुरंत आराम मिल जाएगा। पाँच सौ जैसी जेब से निकलेंगे और हाल आराम मिल जाएगा। समस्याएं इस प्रकार की हैं, क्या कह सकते हैं। अगर मैं तो बस इतनी बात कहता हूं, अगर आप जीवन में चाहते हैं कि जॉब चाहिए बिल्कुल, तो आप जुड़ जाइए futureAcademyxyz से। गारंटी देता भाई 2023 के अंदर अंदर मैं जॉब दिला दूंगा बहुत बेहतरीन तरीके से। बशर्ते पढ़ना पड़ेगा, रेगुलरिटी मेंटेन रखनी पड़ेगी। अगर आप डेली आएंगे वीडियो को, वीडियो को डेली देखते हैं और डेली रिवीजन तथा वीकली रिवीजन में फोकस करते हैं, नोट्स बना रहे हैं ना, तो कहीं ना कहीं इस बार 2023 में आपकी जॉब, आपकी सीट पक्की है, गारंटी देता मैं इस बात की। बशर्ते विद्यार्थियों को समझाए कौन इस बात को, ठीक है। तो डाइसैकेराइड क्या होती है, यह देखो ये एक अणु के मिलकर बना होता था और ये दो, दो कार्बोहाइड्रेट, यह है एक कार्बोहाइड्रेट का बना था, यह दो कार्बोहाइड्रेट के अणुओं से मिलकर बना होता है और कहीं ना कहीं जो मोनोसैकराइड की तुलना में यह अधिक जटिल होता है। इसके बाद बात करें, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बताएं, सुक्रोज को ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में तोड़ता है, लैक्टोज को ग्लूकोज तथा गैलेक्टोज में तोड़ने का, माल्टोज को ग्लूकोज तथा ग्लूकोज में तोड़ने का कार्य करता है। और नोट में बहुत बेहतरीन तरीके से लिखा हुआ है कि छोटी आंत से निकलने वाला जो एंजाइम होता है वो सुक्रेज, सुक्रोज, सुक्रेज को सुक्रोज में, लैक्टोज को लैक्टोज में, माल्टोज को मा, माल्टेज को माल्टोज में तोड़ने का कार्य करता है। छोटी आंत में जो एंजाइम निकलते हैं। सामान्यतः प्रयोग में आने वाली जो टेबल चीनी होती है वो कहीं ना कहीं सुक्रोज की बनी होती है। टेबल चीनी क्या होती है कहना सर जी सुक्रोज की होती है। और सुक्रोज का एक विशेष उदाहरण गन्ना तथा चुकंदर होता है। आप लोगों ने, विद्यार्थियों ने सुना होगा। टेबल चीनी का मतलब समझते हैं, जो टेबल पर रखी होती है। और टेबल पर कौन सी चीनी रखी होती है, जो अपने साधारण घरों में बनी होती है, जो साधारण घर में यूज होती है, वही तो टेबल चीनी है भैया। यही तो चीजें समझ में नहीं आती। और सुक्रोज की बात है, चीनी बनती कैसे है, कहना सर जी गन्ने से बनती है। तो वही तो कह रही है कि सुक्रोज का बेहतरीन सा उदाहरण आपको देख सकते हैं कहां पर, कहना सर जी सुक्रोज का बेहतरीन उदाहरण आपको चुकंदर तथा गन्ने में देखने को मिलता है। कितनी सिंपल चीजें, सिंपल कितनी है, बशर्ते आपको पढ़ना महत्वपूर्ण है, बिना पढ़े कुछ नहीं आएगा। बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो कहीं ना कहीं आज का जो टॉपिक था बहुत महत्वपूर्ण था। और कल हम बात करेंगे किसकी, कहना सर जी पोल, पॉलीसैकेराइड की बात करेंगे, बहुत महत्वपूर्ण पॉलीसैकेराइड भी है, इसको भी हम कंप्लीट कर लेंगे कल। और आपको बता दें बाहुबली बैच में जाइए, आप पहले लिस्ट में जाइए भैया जी, मैं बार बार कहता हूँ जाइए एक बार देखिए तो भैया जी कंटेंट कौन सा चल रहा। साठ प्लस वीडियो देखने को मिलेंगी वहां पर, कितनी साठ प्लस वीडियो हो गई वहां पर, साठ प्लस वीडियो का संग्रह देखने को वहां पर मिलता है आपको। जाइए पूरी वीडियो पढ़ दीजिए, एग्जाम की खोपड़ी में छेद कराएंगे, अब थर थर कांपेगा एग्जाम।
गारंटी दे रहा है इस बात की, बशर्ते पढ़ना पड़ेगा, महत्वपूर्ण तो यही है। इसके अलावा आप जाइए, राम सेतु बैच भी चल रहा है, उसमें भी 30 प्लस वीडियो हिस्ट्री का बेह-, बेहतरीन बैच जो आपने कभी भी किसी कंटेंट में किसी टीचर को पढ़ाते नहीं देखा होगा, पूरी डिटेल से चीज़ें वहां पर मैंने आपको मेंशन करी हुई हैं और कहीं ना कहीं कंटेंट में बहुत दम है। मैं बार बार यही कहता हूं कि मेरा फोकस जो होता है वो कंटेंट पर होता है। पूरी डिटेल में चीज़ें आप राम सेतु बैच में जाइए, वहां पर भी बहुत बेहतरीन तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी राम सेतु बैच में। और आपको बता दें कि जो बाहुबली बैच है वो डेली के डेली 2 बजे आपको देखने को मिलता है, और जबकि राम सेतु बैच की अगर हम बात करें तो जो राम सेतु बैच है वो डेली का डेली 4 बजे आपको देखने को मिलता है शाम के टाइम पर, और लॉन्च होने वाला है, एक तारीख आने वाली है। बहुत सारे लोगों के मन में विचार होगा कि सर जी पॉलिटी किस बेहतरीन लेवल की जाएगी। भैया जी आपको बता दें, जिस तरीके से हमने राम सेतु बैच तथा बाहुबली बैच को एक बेहतरीन से मुकाम तक पहुंचाने का कार्य किया, और कहीं ना कहीं हम भी अग्निपथ बैच को भी एक बेहतरीन से मुकाम पर पहुंचाने का कार्य करेंगे। पॉलिटी का विशेष संग्रह आपको देखने को मिलेगा, आप देखिएगा, आनंद आ जाएगा आपको पढ़ते पढ़ते। इस बात संविधान चुटकियों पे बता देंगे आप, आर्टिकल इतने बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा, चिंता क्यों करते हैं आप लोग, ठीक है ना। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करने का कार्य करूंगा। जितने भी नए नए विद्यार्थी हैं क्या करेंगे, हाँ भैया जी बिल्कुल बिल्कुल वही वही, हाँ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर करके आइएगा अपने यार दोस्तों और चाहने वालों के साथ, क्योंकि आज की जो वीडियो थी कहीं ना कहीं बेहतरीन गजब और लाजवाब होने का कार्य कर रही थी। इन्हीं चंद शब्दों के साथ विदा लेना चाहूँगा। जीवन में आनंदित रहिएगा, आगे बढ़ते रहिएगा। Thanks for watching. और इसका स्क्रीनशॉट जरूर जरूर ले लीजिएगा, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट ले लो इसका जल्दी से फटाफट, बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं भैया जी, बहुत जरूरी है स्क्रीनशॉट, है ना, जल्दी से लीजिए।